हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, बहुत सारे प्लेयरों के कमेंट आ रहे थे कि हम स्टेट लेवल पर कैसे cricket खेल सकते हैं, हम रणजी लेवल पर कैसे cricket खेलें और आईपीएल लेवल पर हम कैसे सिलेक्ट हो सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको इन सभी सवालों के जवाब मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर कर देना। तो दोस्तों, सबसे पहला जो सवाल जो बहुत सारे प्लेयर मुझसे कमेंट में पूछते हैं कि हम बिना cricket अकेडमी ज्वाइन किए हम cricket ट्रायल दे सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, आप बिल्कुल बिना cricket अकेडमी ज्वाइन किए cricket ट्रायल दे सकते हो, लेकिन दोस्तों आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। क्योंकि दोस्तों अगर मैं आपको बोलूं कि आप बिना स्कूल ज्वाइन किए अगर आप एग्ज़ाम में बैठोगे तो आपके डेफिनेटली रिजल्ट आपका बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाला है। तो दोस्तों अगर आप cricket को लेकर सीरियस हो और cricket को अच्छे लेवल पर खेलना चाहते हो तो आप एक cricket एकेडमी ज़रूर ज्वाइन करें, जिससे कि आपके जो cricket के बेसिक हैं वो ठीक होंगे और आप ट्रायल में अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि दोस्तों आपके अंदर कॉन्फिडेंस होगा कि मैं cricket ट्रायल में अच्छा परफॉर्म कर लूँगा। अगर दोस्तों आप cricket एकेडमी ज्वाइन नहीं करते हो तो आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं आता है, जिससे कि आप ट्रायल में उतना परफॉर्म नहीं कर पाते हो जैसा कि एकेडमी वाले प्लेयर परफॉर्म करते हैं। तो दोस्तों अगर आप बड़े लेवल पर cricket खेलना चाहते हो तो दोस्तों उसका कोई शॉर्टकट नहीं होता, आपको हर एक लेवल पर अच्छे से cricket खेल के ही अगले लेवल तक पहुंचना होता है। जैसे कि दोस्तों अंडर 14, अंडर 16, अंडर 19 और अंडर 23, ऐसे ही एक एक लेवल पर आप आगे बढ़ते जाते हो। और अगर आप एक अच्छी cricket एकेडमी से अगर आपने ट्रेनिंग की होगी, बीसीसीआई लेवल की कोचिंग की होगी, तो आपके लिए ये और ज़्यादा आसान हो जाएगा इन लेवल को पार करना। तो दोस्तों अगर आप cricket को लेकर सीरियस हो तो मैं आपको एक cricket एकेडमी रेकमेंड कर सकता हूं जिसमें कि ये सब फैसिलिटीज़ मिलती हैं, यानी कि बीसीसीआई लेवल की कोचिंग और सीबीएसई लेवल का स्कूल भी है उस cricket एकेडमी में, हॉस्टल की भी फैसिलिटीज़ हैं और बहुत सारे प्लेयर इनके एनसीए cricket एकेडमी में भी सिलेक्ट हुए हैं और आईपीएल जैसी टीमों के लिए नेट बॉलर के तौर पर भी सिलेक्ट हुए हैं। तो दोस्तों ये है नेक्सस यूनाइटेड cricket एकेडमी। तो दोस्तों इनकी फैसिलिटीज़ के बारे में मैं आपको बता देता हूँ और फीस कितनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों नेक्सस यूनाइटेड cricket एकेडमी का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि दोस्तों इसमें स्कूल और एकेडमी आपको एक ही जगह पर मिल जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, सीबीएसई लेवल का स्कूल और एक बढ़िया cricket एकेडमी आपको एक ही जगह पर मिल जाएगी, यानी कि एकेडमी के अंदर ही स्कूल है। और दोस्तों देश की बहुत कम cricket एकेडमी है जिनमें ये स्कूल की फैसिलिटीज़ होती है। और उसके बाद दोस्तों एकेडमी के अंदर ही हॉस्टल की भी सुविधा है बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए। तो दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया बात है, अगर आप देश के किसी भी कोने से रहते हो तो आप इंदौर में आकर नेक्सस यूनाइटेड cricket एकेडमी में अपना स्कूल भी यहाँ पर जारी रख सकते हैं और यहाँ पर अपनी cricket की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, वो भी हॉस्टल में रहते हुए।
और दोस्तों नेक्सर यूनाइटेड cricket एकेडमी में आपको प्रैक्टिस करने के लिए बड़े बड़े cricket ग्राउंड और विकेट्स तो मिलेंगे ही, साथ में अगर बारिश होती है या मौसम खराब होता है तो भी आपकी प्रैक्टिस नहीं रुकेगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर इंडोर cricket प्रैक्टिस की भी सुविधा है, यानी कि खराब मौसम में भी आपकी cricket की प्रैक्टिस जारी रहेगी। और दोस्तों नेक्सर यूनाइटेड cricket एकेडमी में जितने भी कोचेस हैं और स्टाफ है सब बीसीसीआई सर्टिफाइड हैं, यानी कि आपको अच्छे से अच्छे cricket सीखने को मिलेगी और cricket की बारीकियां सीखने को मिलेगी। और दोस्तों नेक्सर यूनाइटेड cricket एकेडमी से बहुत सारे प्लेयर Ranji trophy में स्टेट लेवल पर और आईपीएल लेवल पर भी खेले हैं, जिनसे कि आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा cricket एकेडमी में। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि नेक्सर यूनाइटेड cricket एकेडमी की फीस कितनी है। दोस्तों इनकी मंथली फीस है मात्र सात हजार रुपए। और दोस्तों अगर आप भारत के किसी दूसरे शहर से यहाँ पर रहने के लिए आ रहे हो तो आपको यहाँ पर बढ़िया हॉस्टल फैसिलिटीज मिल जाएगी, जिसमें कि रहना, खाना पीना, cricket किट आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। और दोस्तों उसकी फीस है मात्र एक लाख पंद्रह हजार रुपए एक साल का। तो दोस्तों अगर हम नेक्सर यूनाइटेड cricket एकेडमी की फैसिलिटीज की बात करें तो दोस्तों ये फीस काफी ज्यादा अफोर्डेबल भी है। तो दोस्तों अगर आप cricket को लेकर सीरियस हो और एक अच्छी और एक अच्छे लेवल पर cricket खेलना चाहते हो तो आप भी एक बढ़िया cricket एकेडमी ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों नेक्सस यूनाइटेड cricket एकेडमी भी उनमें से एक है। और दोस्तों इनके कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन पर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहां पर जाकर इनसे डिटेल में जानकारी ले सकते हो। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। और दोस्तों आप कौन से स्टेट से हो, कौन से लेवल पर cricket खेलते हो, वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना।